आज मैं आपके साथ में साउथ की एक फेमस रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके सामने डोसा चीला सभी फेल है और ये रेसिपी बहुत सॉफ्ट बनती है, बच्चे बूढ़े सभी इसे खा सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमने सबसे पहले रखा है गैस पे एक तड़का पैन, छोटू सा तड़का पैन है ये। इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, आप यहाँ घी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें जाएगा अब एक चम्मच हमारी काली सरसों या राई, जो भी आप इसे कहते हो। इसके बाद इसमें जाएगा एक चम्मच हमारा जीरा। इसे बढ़िया से हिला मिला के हम तड़का लेंगे। इसके बाद जाएगी इसमें स्वाद अनुसार हरी मिर्च, जितनी आप तीखा पसंद करते हो उतना ही डालें। मैंने तो इसे चटपटा बनाने के लिए तीन चार हरी मिर्च बढ़िया से काट के डाली है, बारीक बारीक। अब इसमें हम डालेंगे कड़ी लीव्स या फिर कह दें मीठा नीम। और अब जाएगा इसमें एक चम्मच हमारा उड़द दाल का। उड़द दाल हमने स्टार्टिंग में नहीं डाली है, बाद में डाली है, क्योंकि हमने इसको ब्राउन नहीं करनी है इसी वजह से। और इन्हीं सारी चीज़ों को अच्छे से हम तड़का लेंगे और गैस कर देंगे अब हम बंद, और इसको रख देंगे अब हम एक साइड। अब चलते हैं हम अगले काम की ओर। अगले काम के लिए हमने सीधा ले लिया है एक मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में हम एक कप सूजी डालेंगे। सूजी बारीक या मोटी जो भी आपके पास हो कोई भी चलेगी। जिस कप से हमने सूजी डाली है उसी कप से हमें आधे से थोड़ा ज़्यादा इसमें लगेगी दही। इसका मतलब हमारा इसमें वन थर्ड कप दही जाएगा। और अब इस नाश्ते को सॉफ्ट बनाने के लिए हम यहाँ पर ऐड करेंगे बेकिंग सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा, मीठा सोडा। और इसका ढक्कन लगा के अब हम इसको मिक्सी में चला देंगे। देखिए मिक्सी में चलाने के बाद ये एक गाढ़ा सा पेस्ट बन गया है, पर हमें गाढ़ा पेस्ट नहीं चाहिए। अभी हम इसमें उसी कप से आधा कप पानी ऐड करके इसको दोबारा चला के लेके आते हैं। हमें इसका एक नॉर्मल सॉफ्ट बैटर चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। एक चम्मच से मैं आपको इसको हिला मिला के दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से हमें इसका बैटर चाहिए, ऐसा रनी होना चाहिए। अब ले लेंगे हम एक बर्तन। बर्तन में हमने इस बैटर को ट्रांसफ़र कर लेना है। इसके बाद इसमें हमने जो तड़का पैन में तड़का बना के रखा था एक साइड में, वो भी हमारा बढ़िया से ठंडा हो चुका है। हमने ये ऐड कर देना है। इस रेसिपी में या फिर कह लो इस नाश्ते में हमारे ज़्यादा कुछ मसाले नहीं जाने वाले हैं, पर ये बिना मसालों के भी बहुत स्वादिष्ट और बहुत टेस्टी लगने वाली है। तड़का हम यहाँ पर ऐड कर चुके हैं। थोड़ी सी अब हम ले लेंगे हरी धनिया की पत्तियाँ, जिनको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है, इनको भी हम यहाँ ऐड कर देंगे। और अब हम यहाँ पर टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक हमने स्टार्टिंग में ऐड नहीं किया था, लास्ट में अब यहाँ पर हम नमक डाल के बढ़िया से हिला मिला लेंगे इस बैटर को।
अब हम यहाँ इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे और बैटर हमारा हो गया तैयार। सीधा हम चलते हैं अपने गैस पे। ये वही छोटू सा तड़का पैन है जिसमें हमने तड़का बनाया था। हमने अब और कुछ नहीं करना है, एक चमचे में इस बैटर को भरना है और सीधा इसमें डालना है और इसका ढक्कन लगा देना है। ढक्कन लगा के इसको हमने आधा मिनट के लिए बिल्कुल कम आंच पर पकने देना है। सिर्फ आधा मिनट के लिए, इससे ज़्यादा रखेंगे तो हो सकता है जल जाए। और इसको पलट देना है इस तरीके से, बहुत आसानी से पलट जाता है ये। और देखिए पलटते ही नीचे से भी बढ़िया से कुरकुरा हो गया है। बहुत जल्दी बनने वाला नाश्ता है, इसको बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और देखिए दोनों तरफ से हमारा बढ़िया ये सिक के तैयार हो गया है। तो पहला नाश्ता हमारा हो गया रेडी। इसी तरीके से अब हम यहाँ दूसरा वाला नाश्ता भी ऐसे ही बनाएंगे। पैन में दोबारा से थोड़ा सा हमने डाला है ऑयल और एक चमचा भर के बैटर का डाल देंगे। हिलाना मिलाना कुछ नहीं है, अपने आप सेट हो जाता है ये। ढक्कन लगा देंगे सिर्फ आधे मिनट के लिए कम आंच पे और देखेंगे ये इसे पलट देंगे। ये देखिए बिना देखे आप इसे पलट दें क्योंकि आधा मिनट में ये बढ़िया से सिक चुका होता है। थोड़ा सा ज़रूरत है तो तेल डाल दें, नहीं तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कम तेल में बनने वाला नाश्ता है ये। और दोनों तरफ से ये हमारा एक मिनट से भी पहले सिक कर तैयार हो जाता है। और अगर आपके पास ऐसे वाला तड़का पैन ना हो तो ये वाला तड़का पैन तो सभी के घर में होता है। इस तरीके से आप इसमें बैटर डालिए एक चमचे से और इसको एक छोटी सी प्लेट या कटोरी की सहायता से ढक दे और बिल्कुल उसी प्रोसेस के हिसाब से इसको अलट पलट के तैयार कर ले। और यहाँ हमारा ये देखिए सारे नाश्ता बनके हो गया है रेडी। तो फ्रेंड अगर मेरे नाश्ते की रेसिपी आई हो आपको पसंद तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूले। और अगर चैनल पर नए आए हो तो घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिए जिससे मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आप तक पहुंच पाए। और जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कितना सॉफ्ट है, हाथ में लेने से ही पता लग रहा है, बहुत स्पंजी और मुलायम है। इसको हमारे घर के बड़े बुजुर्ग भी बहुत आसानी से खा सकते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट है। इसको आप सांभर के साथ, सॉस के साथ या घर में बनी किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। और अगर कुछ भी नहीं है तो आप इसको वैसे भी खाएंगे तो ये बहुत टेस्टी लगने वाला है। देखिए ये अंदर से कितना स्पंजी है, कितना फूला फूला है और कितना मसालेदार लग रहा है और मसाले हमने इसमें डाले भी नहीं है। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching.